आज मैं आप लोगों को एक ऐसी दरगाह पे लेकर आया हूँ जो है नागपुर, अमरावती और वर्धा से तकरीबन सेम डिस्टेंस पे। दरगाह का Location बहुत प्यारा है, कम्प्लीटली नेचुरल प्लेस है। आपको एक यहाँ पे रूहानी मंजर देखने मिलेगा, दिल का सुकून मिलेगा। और दरगाह का नाम है Indarmari Dargah sharif। वैसे तो यहाँ पे तीन चार दरगाह है, लेकिन मेन दरगाह जो है वो हज़रत जमालुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह उर्फ जंगली पीर की दरगाह है। और दरगाह का Location कुछ इस तरह है, नागपुर अमरावती हाईवे के बीच में तलेगांव से पहले, अगर आप नागपुर साइड से आते हो तो तलेगांव टोल नाका क्रॉस करके और घाट लगने से पहले आपको इंदरमारी गांव और ये ग्रीन वाली दरगाह दिख जाएंगी जो कि है अम्मा की दरगाह। और अगर आप अमरावती से आते हो तो तलेगांव की घाट क्रॉस करने के बाद में आपको लेफ्ट हैंड साइड पे ये दरगाह देखने मिलेगी। यहाँ से आपको अंदर जाना है इस रास्ते पे, और इसी रास्ते पे तकरीबन हमको एक दो किलोमीटर कंटिन्यू चलना है। यहाँ पे आपको सैलानी बाबा का भी चिल्ला शरीफ देखने मिलेगा। और इधर साइड में अगर आप देखोगे सामने में जो ग्रीन कलर का कैंपस नज़र आ रहा है वो मेन दरगाह का कैंपस है। सीधा सीधा सीधा। तो फाइनली हम लोग Dargah sharif पहुंच चुके हैं और मेरे पीछे आप लोग देख सकते हो Dargah sharif कैंपस जो कि बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। और पीछे सारा दरगाह के जंगल है। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हो इस साइड में, ये है यहाँ की मेन दरगाह हज़रत सैयद जमालुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह उर्फ जंगली पीर। और उधर साइड में जो एक दरबार दिख रहा है वो है शेख जी बाबा का दरबार। तो चलिए अंदर चलते हैं। हज़रत सैयद जमालुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह उर्फ Jungli peer baba. चलिए।
मुझसे पूछे कोई के क्या तुम हो, मुझसे पूछे कोई के क्या तुम हो, ए मेरे बस दर्द की दवा तुम हो, ए मेरे बस दर्द की दवा तुम हो, मेरे बस दर्द की दवा तुम हो, या ख्वाजा मेरे बस दर्द की दवा तुम हो, या ख्वाजा मेरे बस दर्द की दवा
तो ये थी यहाँ की मेन Dargah sharif हज़रत जमालुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह उर्फ़ जंगली पीर। वैसे यहाँ की एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मैं आपको अभी नहीं दे पाऊँगा क्योंकि यहाँ पे यहाँ का कोई ज़िम्मेदार अभी इस वक्त मौजूद नहीं है। मेरी बात हुई उनसे कॉल पे तो वो इस वक्त आउट ऑफ है, इस वजह से मैं आपको यहाँ की एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन इस वक्त नहीं दे पाऊँगा। तो यहाँ की ज़ियारत तो हमारी हो गई, आप लोगों ने भी कर लिए होंगे। तो चलिए चलते हैं हज़रत शेख जी बाबा की दरगाह की तरफ। और ये है यहाँ का दूसरा दरबार शरीफ हज़रत सैयद मोहम्मद शेख जी बाबा। चलिए अंदर चल के ज़ियारत करते हैं।
सदक़े में आपके है रब सुनता, खाली ना जाए खाली ना जाए वो दुआ तुम हो, खाली ना जाए वो दुआ तुम हो, खाली ना जाए वो दुआ तुम हो, खाली ना जाए, खाली ना खाली ना जाए, खाली ना खाली ना जाए, खाली ना जाए।
तो फ़िलहाल है हम लोग Jungli peer baba के दरबार के जस्ट पीछे नीचे वाले हिस्से में। और ये जो आप ग्रीन कलर का मेरे सामने देख रहे हो, ये एक धूरी जैसी जगह है जिसे कहा जाता है कि शेख जी बाबा यहाँ पे बैठा करते थे, यानी ये शेख जी बाबा की बैठक है। तो फरहान इस जगह को थोड़ा नज़दीक से दिखा दो। अब ये तो होगी जंगल के ऊपर की सारी चीज़ें, अब चलते हैं जंगल के अंदर। Jungli peer baba के दरबार के पीछे से एक रास्ता नीचे आता है इन पत्थरों में। पत्थर यानी ये एक नदी है जो आप Dargah sharif जब एंटर होते हैं तो वहाँ पे आपको एक छोटा सा पुल देखने मिलता है। वो नीचे से एक छोटी नदी गई है, वही नदी इधर पीछे आई है। और ये कुछ इस तरीके का जंगल आपको दिखाई पड़ता है। और इस जंगल में एक जगह है जिस जगह का नाम है धूनी। वो जगह के बारे में मैं आपको वहाँ चल के बताऊँगा जो कि बहुत रूहानी जगह है। चलिए चलते हैं। और यहाँ पे कुछ बैंड बाजे बज रहे हैं तो वॉइस का थोड़ा कुछ प्रॉब्लम आ रहा हो तो एडजस्ट कर लेना। वो रहा ऊपर दरबार, और दरबार से आपको इन पत्थरों के रास्तों से होते हुए यहाँ पर आना है। और ये रही वो जगह जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था।
तो ये है वो जगह जिस जगह को कहा जाता है धुनी, और इस जगह पे शेख जी बाबा बैठ के इबादत किया करते थे, यानी ये जगह उनकी बैठक है। और इस जगह पे आप ये जो चीज़ देख रहे हो पत्थर, ये पत्थर को कहा जाता है कि ये जानामाज के शेप में, और हकीकत में अगर उस एंगल से आप लोग देखोगे तो ये एक जानामाज के शेप का पत्थर है और इसकी बनावट बिल्कुल जानामाज की तरह है। और बुज़ुर्गों से हमने ये सुना है कि इस पत्थर पे यानी इस जानामाज पे बहुत से बुज़ुर्गों को नमाज पढ़ते हुए देखा गया है। मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा ये Location आ रहा है, बिल्कुल घना जंगल। आप जितने अंदर जाओगे उतने अंदर आपको जंगल ही जंगल मिलेगा। और नीचे में आप देख सकते हो एक छोटी सी नदी भी जा रही है जिसमें फ़िलहाल थोड़ा बहुत पानी भी है। बरसात के दिनों में शायद ये पानी बढ़ जाता होगा और ये जंगल भी बरसात के वक्त में बहुत प्यारा लगता होगा, एकदम हरा भरा। तो चलते हैं थोड़ा सा आगे जाके देखेंगे। जैसे कि इस बोर्ड पे लिखा है जंगल में जाना सख्त मना है, लेकिन हम लोग थोड़ा सा अंदर जाएंगे सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए। तो चलिए चलते हैं और फट से वहाँ से वापस आते हैं। तो ये है जंगल के अंदर का नज़ारा, ये मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे एक छोटी सी नदी, जैसा मैंने ऊपर से बताया था आपको। और ये जंगल अंदर ही अंदर काफ़ी बड़ा है, तो इतना अंदर हम लोग नहीं जाने वाले। लेकिन बारिश के मौसम में यहाँ का Location बहुत प्यारा आता होगा। बिल्कुल मुझे यहाँ पे आने के बाद में जामगांव खड़का वाली वाइब याद आ रही है, वहाँ पे भी कुछ ऐसे ही है, नदी क्रॉस करके जाना पड़ता है आगे। तो कुछ ऐसा है Indarmari dargah sharif कैंपस। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, कोई सजेशन हो हमारे लिए तो कमेंट करके बता दो, और देखते रहो हमारे चैनल को, ऐसी नए नए इंशाल्लाह ब्लॉग आते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए चलो।